जैसे हम लोग Born Again होते हैं, जैसे हम लोग परमेश्वर का संतान बन जाते हैं, हम लोग का कमांडर सीटी बजाता है एंड कहता है कम ऑन, ट्रेनिंग स्टार्ट्स। धार्मिकता में ट्रेनिंग। नीति वचन का 22 का 6, Proverbs chapter 22 verse 6 का कब से, जैसा हम लोग देखे कि बालकपन से ही, बालकपन से ही शुरू हो जाता है ट्रेनिंग। नीति वचन एक ऐसा किताब है जो परमेश्वर पिता अपने सारे बच्चों के लिए लिखे हैं। हम लोग को लगता है Proverbs is only for small children, every day read one chapter of Proverbs, बच्चों को बोलते हैं very good, 31 days in a month, 31 chapters of Proverbs. But Proverbs बस एक किताब नहीं है बच्चों के लिए, प्रोवर्ब्स एक किताब है परमेश्वर के सारे बच्चों के लिए, for all of God's children. चाहे आपका उम्र 5 साल का हो या 55 साल का हो, it does not matter, Proverbs is for you. Proverbs is God the father, एक पिता के रूप में परमेश्वर अपने बच्चों से बात करना है। वर्स 6 में लिखा हुआ है, लड़के को शिक्षा उसी मार्ग की दो, की दे जिसमें उसको चलना चाहिए, वो बुढ़ापे में भी उससे ना हटेगा। एंड इंग्लिश में लिखा हुआ है ट्रेन अ चाइल्ड। ट्रेनिंग कब शुरू होता है? The moment you are born. <laughs> You, if you believe, to those who believe, he gave them to be the power, the, to be the children of God. The moment you become a child of God, क्या आता है लाइफ में? Training. What comes into your life is training. If you are a child, you will get trained. Verse 15, लड़के के मन, यानी कि बच्चे के मन, चाइल्ड्स माइंड, मूर्खता की गांठ बंधी रहती है। He is bound in foolishness. मूर्खता एक गांठ है उसका लाइफ में, बंध गया है वो। परंतु छड़ी की ताड़ना, training, correction, rod of correction के द्वारा वो उससे दूर की जाती है। How will a child not turn up to be a fool? By training. You understand? Prodigal son क्या था? एक नंबर का मूर्ख था। वो ट्रेनिंग से दूर भाग गया, वो ट्रेनिंग से दूर भाग गया। नीति वचन का 23 का 13, चैप्टर, अ, 23 वर्स 13। हाँ, लड़के की ताड़ना ना छोड़ना, क्योंकि यदि तू उसको छड़ी से मारे तो वह ना मरेगा। How can you deliver a person from death? He won't die. How can you deliver? तो वो ना मरेगा। छड़ी से ताड़ना, what is God saying? क्या छड़ी? हम लोग पिछला पद में देखे कि रॉड ऑफ करेक्शन, करेक्शन ऐसे ही मन मर्जी नहीं मारना। परमेश्वर वो नहीं बोल रहे मन मर्जी मानो। Lord is saying correction, correction. I remember a man of God, brother Bakht Singh.
भक्त ब्रदर भक्त सिंह का ज़िंदगी के अंत के दिनों में आ, कुछ समय तक वो अंत के समय में अपने अंत के दिनों में वो बात नहीं कर पा रहे थे। वो व्हीलचेयर में रहते थे, पैरालाइज रहते थे, वो बात नहीं बात भी नहीं कर पा रहे थे। एंड बहुत लोग को दया होता था उनको देख के। एंड उनका अगर आपको उनके बारे में मालूम है तो मालूम होगा कि वो एक सिख परिवार से थे, एक सिख, एक पंजाबी परिवार से थे और वो एक सिख परिवार से थे और उनका भाई, मुझे याद नहीं है बड़ा भाई या छोटा भाई, लेकिन आया और उसको देखा व्हील चेयर में और ऊँचे आवाज़ में डांटने लगा और बोला, देखो क्या किया, देखो क्या हुआ है तुमको, यही हुआ तुम्हारा परमेश्वर के साथ चलने से, यही हुआ, देखो तुम्हारा लाइफ क्या हो गया है, देखो कितना चौपट हो गया हो तुम, क्या फ़ायदा है इसका, बोलो क्या कर रहे हैं तुम्हारे परमेश्वर, क्यों ऐसा किए हैं तुम, बोलो बोलो क्या मिला ये सब करके, क्या परमेश्वर कर रहे हैं तुम्हारे ज़िंदगी में। ब्रदर भक्त सिंह बोल नहीं सकते थे, बीमारी हो था और उनका ज़िंदगी में उस समय कुछ ही दिन बाकी था, उनका स्वर्ग जाना करीब था। उस समय परमेश्वर ने एक छोटा सा चमत्कार किया। परमेश्वर उस समय ब्रदर भक्त सिंह का मुंह खोले और उनके मुंह से एक शब्द निकलने परमेश्वर छोड़े। Brother Bakht Singh you know क्या बोले उस समय? उनके मुंह से एक ही शब्द निकला, एक लंबा लाइन, एक्सप्लेनेशन, डॉक्ट्रिन, sermon नहीं निकला अपना भाई के लिए, एक शब्द निकला। क्या था वो शब्द? गेस। परफेक्शन। परफेक्शन। मत्ती का पाँच वर्स फोर्टी एट, अड़तालीस में लिखा हुआ है, जैसा तुम्हारा पिता सिद्ध है वैसे ही तुम भी सिद्ध, बी परफेक्ट। यूहन्ना याकूब का एक का सत्रह, जेम्स वन सेवनटीन में लिखा हुआ है कि हर एक भला और सिद्ध वरदान, every perfect and good gift परमेश्वर से आता है, is from above, परमेश्वर से आता है। Every good and perfect gift वो परमेश्वर, वो पिता से आता है। You understood? Means God अपने बेटों को अंत तक, आखिरी क्षण तक, आखिरी सेकंड तक हम लोग को सिद्ध कर रहे हैं, हम लोग को सिद्ध बना रहे हैं। यीशु मसीह भी अपने डांटने वालों के सामने, अपने परखने वालों के सामने शांत थे। And he is perfecting us also. और जब समय आया, समय आ गया। You see, परमेश्वर हम लोग से इतना प्यार करते हैं कि वो जानते हैं कि ये जिंदगी छोटा है और वो आखिरी पल तक हम लोग को ट्रेनिंग करेंगे। आपको जॉब से रिटायरमेंट मिल जाएगा, बट अगर आप परमेश्वर का बेटा है, परमेश्वर की बेटी हैं, आपको परमेश्वर का ताड़ना से रिटायरमेंट नहीं मिलेगा। You will not retire from the chastisement of God until you become perfect.
परफेक्ट का क्या मतलब? परफेक्ट मतलब यीशु मसीह का स्वरूप में हम लोग जब तक बदल ना जाए until we become come into the full image of Christ प्रकाशित वाक्य में लिखा हुआ है, जिनसे मैं प्रेम करता हूँ, उनको मैं ताड़ना देता हूँ। Whomever I love I rebuke and I chastise and I scourge फिलिपियों का एक का छह में दिया हुआ है He who began a good work in me is faithful to finish it faithful to finish it परमेश्वर क्या में विश्वास योग्य हैं? वो भला काम जो वो शुरू किए हैं, उसको पूरा करने में, उसको अंजाम तक पहुँचाने में। एंड देखिए भाषा, ये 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 क्या, कैसा लिखा हुआ है यहाँ पे? मुझे इस बात का भरोसा है कि जिसने तुम्हें, तुम में अच्छा काम आरंभ किया है He who started the good work वही उसे यीशु मसीह के दिन तक पूरा करेगा। नोटिस ये नहीं लिखा हुआ है कि वो यीशु मसीह के दिन में पूरा करेगा। It's not written he will fulfil it on the day of Jesus Christ यानी कि वो उस दिन पूरा करेंगे जब हम लोग यीशु मसीह के न्याय सिंहासन के सामने हैं या यीशु मसीह के सामने हम लोग आगे हैं मृत्यु के सामने। नो टिल दैट डे मतलब ये काम जो शुरुआत हुआ है हम लोग की जिंदगी में आरंभ कब हुआ? जब मैं 16 साल का उम्र में मैं यीशु मसीह को अपने लाइफ में मन फिराया और ग्रहण किया। उस दिन से हम विश्वास में आए, उस दिन से मेरा लाइफ में क्या काम शुरू हुआ? ताड़ना। परमेश्वर बोले, बेटा, हम तुमको बेटा के रूप में अपना रहे हैं। लाइक लॉर्ड धन्यवाद, अब्बा पिता, हे हमारे पिता थैंक यू लॉर्ड मैं बेटा बन गया हूँ। Lord said very good very good very good बेटा वचन पढ़ रहा है सब कुछ। लेकिन ये बेटा जो 16 साल में प्रभु को ग्रहण किया था लाइफ बिगड़ा हुआ था, बिगड़ा हुआ था, सोच बिगड़ा हुआ था, आदत बिगड़ा हुआ था, सब धार्मिकता का मार्ग में नहीं चल रहे थे, लेकिन अब नया जन्म हो गया है, धर्मी ठहरा दिए गए हैं। क्या हुआ? धीरे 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 ताड़ना ताड़ना। लॉर्ड बहुत ताड़ना हुआ। छोटा छोटा चीज हमको बहुत भारी लगता था, केन जैसा थे, बहुत है ये, हम नहीं सह पाएँगे। थोड़ा सा कोई डांट दिया, थोड़ा सा पास्टर करेक्ट किए, थोड़ा सा पास्टर की वाइफ करेक्ट किए, थोड़ा सा कली, बहुत बुरा लगता, बहुत ठोकर लगता, बहुत गुस्सा लगता, कमरा में जाते सोचते रहते लगातार। तब फिर वचन सुनते प्रभु का भय आता, प्रभु का भय आता। नहीं जान रहे थे कि ये क्यों हो रहा है मेरा लाइफ में, क्योंकि परमेश्वर मुझे एक बेटा के रूप में ग्रहण कर लिए हैं। God is treating me like a son, like a son. लेकिन मेरा पिता तो बहुत सारा चीज मेरा लाइफ में छोड़ दिया। ठीक है, लड़का है, जवान है, सीख लेगा बाद में, यू सी. लेकिन <laughs> परमेश्वर पिता सिद्ध पिता है, वो नहीं छोड़ेंगे, वो नहीं छोड़ेंगे। बहुत सारा चीज हम अपना माता पिता से छुपाए, प्रॉब्लम परमेश्वर जब पिता है वो नहीं छोड़ेंगे। इसीलिए विश्वासी अगर चीटिंग करेगा पकड़ाया जाएगा, विश्वासी अगर अविश्वासियों जैसा काम करेगा पकड़ाया जाएगा।
अविश्वासी बिना लाइसेंस घूम रहा है, विश्वासी लाइसेंस बिना घूमेगा पकड़ाया जाएगा। अविश्वासी बच्चे लोग चीटिंग कर रहे हैं, विश्वासी करेगा पकड़ाया जाएगा। अविश्वासी धंधा में धांधली कर रहा है, विश्वासी जब करेगा पकड़ाया जाएगा। अविश्वासी अविश्वासी से शादी करता है, मैरिज बना रहता है। विश्वासी अविश्वासी से शादी करेगा, देखो कितना प्रॉब्लम आएगा। क्यों? क्योंकि तुम मेरे बेटे हो। एमोस का तीन का तीन में लिखा हुआ है, दो और तीन में, एमोस का तीन का दो और तीन में लिखा हुआ है, दो कैसे एक साथ परस्पर चल सकते हैं जब तक कि वो सहमत ना हो। How can two walk together unless they be agreed. पृथ्वी के सारे कुलों में, among all the families of the earth, मैंने तुम पे अपना मन लगाया है, इसलिए तुम्हारे सारे अधर्मों के लिए मैं दंड दूँगा। I will correct everything, I will correct everything, but with grace, not like a head master, but as a father.